स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी ट्वेंटी फोर्थ वीडियो स्टार्ट करते हैं और इससे पहले जो मैंने 23 वीडियोस करवा दी हैं Vocab की, उसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है वोकेबलरी के नाम से, आप जाकर वहां पर देख सकते हैं। और हम अपनी Vocab कर कैसे रहे हैं विद की या फिर कहीं विद Trick के साथ, ताकि हमें याद रहने में ये शब्द जो है वो आसानी रहे। ओके, बिना टाइम गवाए आज का जो पहला वर्ड है या फिर इस वीडियो का जो पहला वर्ड है वो हम कर लेते हैं। पहला जो वर्ड है वो है इंटीमेट। इंटीमेट, एक मिनट एक मिनट, ये स्टार्टिंग में गलती होगी, इसको रफ कर देता हूँ। ओके, पहला जो वर्ड है वो है इंटीमेट। इंटीमेट, ओके, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है घनिष्ठ, यानी गहरा, मतलब बहुत नजदीक। क्लियर? ओके, इसको हम याद कैसे करेंगे इंटीमेट को? इंटीमेट को हम याद करेंगे आंटी। आंटी जो होती है ना अपने मोहल्ले में आंटी होती है, aunty, okay, mate, aunty mate. Okay, ये जो मेट है ना, ये M A T E, M A T E वाला है। ओके, इस मेट का जो मतलब होता है वो होता है दोस्त। क्लियर? इस मेट का मतलब होता है दोस्त, आंटी मेट। समझ में आ रहा है? इसकी से हम इसको याद करने वाले हैं। ओके, एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। जब से मेरी आंटी, जब से मेरी आंटी मेट बनी है, यानी जब से मेरी आंटी मेरी दोस्त बनी है, क्लियर? यहाँ पे ऐसे इसको समझना, दोस्त बनी है या फिर मेट बनी है, अरे यहाँ पे लिखना था, हम घनिष्ठ हो गए हैं, हम घनिष्ठ हो गए हैं, यानी गहरे दोस्त हो गए हैं। क्लियर हो गए हैं। तो यहाँ पर घनिष्ठ इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? तो इंटीमेट, इंटीमेट का मतलब होता है घनिष्ठ। हमने इसको याद कैसे किया? आंटी मेट से। क्लियर? आंटी मेट का मतलब होता है, यहाँ पर मेट जो होता है वो होता है दोस्त। और हम ऐसे इसे एग्जांपल के थ्रू कैसे समझा? जब से मेरी आंटी मेट बनी है या फिर कहें जब से आंटी मेरी दोस्त बनी है, हम कैसे हो गए हैं? हम बहुत घनिष्ठ हो गए हैं। तो ये तो था पहला वर्ड। सेकंड वर्ड पे चलते हैं। सेकंड जो वर्ड है वो है आइडल। आइडल इसका मतलब होता है आलसी। आइडल का मतलब होता है आलसी। क्लियर? और इसको हम याद कैसे करेंगे आइडल को? इसको हम याद करेंगे इडली से। देखो ये जो शब्द है वो याद कराने के पर्पस पे है। किसी भी चीज को या फिर किसी भी खाने के पदार्थ को मैं कुछ गलत नहीं कह रहा हूं या खाने वाले को गलत नहीं कह रहा हूं। कहीं सोचें कि आपने ये गलत एग्जाम्पल है, सिर्फ एक याद करने के पर्पस पे है। क्लियर हुआ? तो इडली से हम इसको याद करने वाले हैं। इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। इडली खाने वाले, इडली, इडली खाने वाले, इडली खाने वाले लोग आलसी होते हैं, आलसी होते हैं। अरे आलसी लिखना था, आलसी होते हैं।
क्लियर हुआ? तो यहाँ पर इडली, यहाँ पर इसका की भी आ गई और आलसी यहाँ पर मीनिंग भी आ गया। सिर्फ और सिर्फ ये पढ़ने के पर्पस पे, मुझे ब्लेम मत कर देना ये कैसे क्या कह दिया, ये गलत है, ये ऐसा नहीं कहना चाहिए, ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ पढ़ाने के पर्पस पे ऐसा, और इतना ही लेना, और जरूरी नहीं तो आलसी ही होते हैं। तो आइडल इसका मतलब क्या होता है? आलसी। क्लियर। सेकंड वर्ड के बाद हम थर्ड वर्ड की तरफ चलते हैं। थर्ड जो वर्ड है वह इनेट। ये वर्ड है इनेट। इनेट का मतलब होता है जन्म जात, यानी जन्म से ही। इनेट इसका मतलब होता है जन्म जात। इसको हम याद कैसे करेंगे? इनेट का मतलब ये नाटे, ये देखो इनेट में नेट यानी ये नाटे, ये नाटे, नाटे क्या होते हैं? बोने लोग। ये नाटे, इसका क्या मतलब होता है? बोने। ओके, इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। ये नाटे, हम कहते हैं ना ये नाटे, हम ये कहेंगे यार ये नाटे बचपन से ही हैं, ये नाटे जन्म से, जन्म जात से ही है, जन्म जात से ही है, यानी जन्म से ही है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर ये नाटे, यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया, ओ, की भी आ गया, और जन्म जात यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। थर्ड वर्ड हमारा कंप्लीट होता है। फोर्थ वर्ड की तरफ चलते हैं। फोर्थ जो वर्ड है वो है ग्लीन। ग्लीन इसका मतलब होता है ज्ञान का संग्रह करना, यानी ज्ञान को इकट्ठा करना। क्लियर हुआ? ज्ञान लेना, बटोरना, ऐसे समझा। तो ग्लीन का मतलब होता है ज्ञान का संग्रह करना, और ग्लीन को हम याद करेंगे, ग्लीन कहीं ना कहीं गली, गली से याद करेंगे इसको। तो क्या होता है कि गली में घूमने से, गली में, गली में घूमने से, घूमने से भी, घूमने से भी ज्ञान का, ज्ञान का संग्रह होता है, ज्ञान का संग्रह होता है। कैसे होता है? क्योंकि गली में आप घूमोगे, कौन किसके घर में क्या चल रहा है, ये सारी चीजें आप देखते हुए चलो। तो क्या होता है कि गली में घूमने से भी ज्ञान का संग्रह होता है। तो यहाँ पर इसका की भी आ गया और ये मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? ये हो गया ग्लीन। जो फिफ्थ वर्ड है, यानी जो लास्ट वर्ड है इस वीडियो का, वो है टेम्पोराइज। टेम्पोराइज, टेम्पोराइज। क्लियर हुआ? टेम्पोराइज। इसको याद कर, इसका मतलब होता है टाल मटोल करना, और इसको याद करेंगे। देखो टेम्पो मतलब कि टेम्पो में होता है ना वो आ, टेम्पो चलते हैं जिसमें सवारी लेके जाते हैं, टेम्पो, टेम्पो रोज, राइज यानी रोज। क्लियर? तो टेम्पो रोज हम इसको ऐसे कह देंगे, टेम्पोराइज को हम याद करेंगे टेम्पो रोज। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। हम ये कह रहे हैं कि भैया हमें एक तरीके, एक ऐसी जगह जाना है जहां पर इतना किराया नहीं है, लेकिन टेम्पो जो है वो टेम्पो वाला तो टाल मटोल कर रहे हैं, क्योंकि यार वहां नहीं जाऊंगा, मुझे कम किराया मिलता है। तो ऐसा होता है ना कि भैया वहां चलोगे तो क्या कहते हैं, टेम्पो वाला भैया टेम्पो रोज, टेम्पो रोज टाल मटोल, टाल मटोल करके निकल जाता है, करके निकल जाता है, मतलब लेके ही नहीं जाता, निकल जाता है। कहता वहां नहीं जाऊंगा, ऐसा है वैसा है, निकल जाता है। तो टेम्पो रोज यहाँ पर इसकी की भी आ गई, और टाल मटोल करना, टाल मटोल करना यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया, क्लियर हुआ। तो ये था आज का फिफ्थ वर्ड। एक बार जल्दी से इनकी रिवीजन कर लेते हैं। पहला जो वर्ड हमने किया है इंटीमेट। इंटीमेट का मतलब कि घनिष्ठ, और हमने, हमने इसको कैसे किया है, इस मेट को ले लिया और इंटी को यानी आंट, आंटी बना लिया, तो इसको हमने किया आंटी मेट। आंटी मेट से हमने इसको याद किया। जब से मेरी आंटी मेट बनी है हम घनिष्ठ हो गए, हम गम-, मतलब कि, अ, बहुत, मतलब क्या कहें यार, वो गहरे दोस्त बन गए। क्लियर। आइडल, आइडल को हमने याद, अ, इसका मतलब होता है आलसी, और आइडल को मतलब इसको इडली करके हमने याद किया, क्योंकि इडली इसको पढ़ोगे तो इडली जैसा लगता है यहाँ पे, ठीक है। तो इडली से हमने इसको याद किया। इडली खाने वाले लोग क्या होते हैं, आलसी होते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू हमने समझा। ओके, यहाँ पर इनेट, इनेट का मतलब होता है जन्मजात, और हमने इसको याद कैसे किया, ये नाटे, नाटे देखना, नाटे, ये नाटे, ये नाटे जो होता है, नाटे का मतलब होता है बोने, ये नाटे जो है वो जन्मजात से ही है। एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको ऐसे समझा है। ग्लीन, ग्लीन का मतलब होता है संग्रह करना, ग्लीन का मतलब होता है संग्रह करना, ज्ञान का संग्रह करना, और इस ग्लीन को हमने याद किया इस आधे से, इसका इतना ले लिया गली से, तो गली में घूमने से भी क्या होता है, ज्ञान का संग्रह होता है, यानी ज्ञान इकट्ठा होता है। आप गली में घूमिए, आपको पता चलेगा किसके घर में क्या हो रहा है। और फिर हमने जो फिफ्थ वर्ड देखा है वो कैसे देखा है, टेम्पोराइज। टेम्पोराइज का मतलब होता है टाल मटोल करना, और इस टेम्पो को हमने कैसे किया, टेम्पो को तो ले लिया हमने ऐसे, टेम्पो, टेम्पो जिसके अंदर सवारी ढोई जाती है, यानी लेके जाया जाता है सवारी को। रोज टेम्पोराइज यानी राइज को ले लिया हमने रोज से, तो टेम्पोराइज, टेम्पोराइज का मतलब होता है, इसको मतलब इसका तो कुछ नहीं होता, ये तो हमने याद करने के पर्पज पे किया है। एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको कैसे समझा कि टेम्पो रोज टाल मटोल करके निकल जाता है, वो तो लेके ही नहीं जाता क्योंकि वहां पर कम किराया लगता है। ये तो थे आज के पांच वर्ड। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये पांच वर्ड समझ में आ गए होंगे। तो समझ आ गए हैं तो क्या करना है, लाइक करना है इस वीडियो को, और चैनल को क्या करेंगे, चैनल को आप करेंगे सब्सक्राइब, सब्सक्राइब, और दोनों ही चीजें आप एक साथ कर सकते हैं, चैनल के साथ और वीडियो के साथ। वो क्या भैया, दोनों को आप क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको क्या चाहिए, पीडीएफ, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आप क्लिक करिए। वो किसका है, वो है टेलीग्राम का। टेलीग्राम का वो लिंक है, वो एफबी का वहां पर लिंक मिलेगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड बहुत सारी पीडीएफ आप लोगों को वहां पर मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for.